Hello and welcome to divine connection. कैसे हैं आप सब लोग? आज की वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ कि अपना सोल purpose आप कैसे फाइंड करें या कैसे जानें कि क्या आपका सोल purpose है और यूनिवर्स या फिर नेचर कैसे आपको हेल्प करती है आपका सोल purpose फाइंड करने में। अपनी स्टोरी भी मैं शेयर करने वाली हूँ। देखो, सोल purpose को जानने के लिए बहुत सारे लोग बहुत सारी चीज़ें करते हैं। मैंने देखा है एस्ट्रोलॉजी में देखते हैं या फिर टैरो कार्ड की मदद करते हैं कि मेरा सोल purpose क्या है, मैं इस दुनिया में क्यों आया हूँ, है ना। आ, बहुत ज़्यादा मैं इस चीज़ के बारे में नहीं जानती हूँ, मैं बहुत ज्ञानी नहीं हूँ, सीधी सी बात यह है। लेकिन जो मैं समझती हूँ, जो मुझे समझ आता है, वही चीज़ मैं अपनी वीडियोस में आपको समझाने की कोशिश करती हूँ, जो मुझे इस बारे में समझ में आया, ठीक है। तो मैं ये नहीं बोलती कि जो मैं बोलूँगी वही सच है, लेकिन जो मेरे लिए सच है वो मैं आपको बता रही हूँ। सबसे पहले तो समझो कि सोल और purpose, सोल purpose, तो सोल क्या है? हमारी आत्मा, यानी कि हम खुद, हम सोल ही है, राइट? सोल के तीन गुण, प्यार, आनंद और शांति, ये तीन गुण होते हैं हमारी सोल में। और जब वो इस बॉडी से अटैच हो जाती है तो सारे विकार आ जाते हैं, सारी नेगेटिव चीज़ें आ जाती है, जलन भी होती है लोगों से, कुड़न भी होती है, बुरा भी लगता है, इमोशंस आते हैं, है ना, अच्छी चीज़ें, बुरी चीज़ें, सारी चीज़ें आती हैं। आनंद, कभी आनंद में रहते, आनंद से तो खैर बहुत दूर तक नाता नहीं होता, खुशी ज़रूर महसूस होती है जो कि बड़ी क्षणिक होती है। आज खुश हो गए किसी बात पे, कल दुखी हो गए, तो वो चलता रहता है। और शांति तो उसका तो दूर दूर तक सवाल ही नहीं उठता, अशांत रहता है मन, क्योंकि मन बड़ा चंचल होता है। तो आपकी आत्मा के गुण जो है वो जब आपको अपने किसी चीज़ में, किसी काम में, किसी purpose में मिलने लगे, यानी कि कोई भी काम आप कर रहे हैं और उसमें आपको अपार आनंद, अपार शांति और अपार प्रेम मिल रहा है, तो वही है आपका लाइफ purpose. उस शांति को पाना, उस प्यार को पाना, उस आनंद को पाना जो वाकई में हम हैं। एक्चुअली हम खुद को ही ढूंढ रहे हैं क्योंकि हम वही हैं, लेकिन हम खुद को समझ नहीं पाते हैं ना, क्योंकि हम इस शरीर से अटैच हैं जिसमें सारी बुराइयां भी हैं, अच्छाइयाँ भी हैं, बुराइयां भी हैं, लेकिन आत्मा में सिर्फ और सिर्फ अच्छा गुण है। इसीलिए तो बोलते हैं खुद को जानो, मेडिटेट करो। जब आप खुद को जानते हैं, खुद से जुड़ते हैं, खुद की सोल के साथ कनेक्ट होते हैं, मेडिटेशन करते हैं, तो क्या होता है ना, शांति मिलती है, आनंद मिलता है, प्रेम में आप जाते हो, उस ईश्वर के प्रेम में, क्योंकि ये आत्मा कहाँ से आई है, उसी परमात्मा का अंश है, राइट? तो सोल purpose यानी कि आपका वो काम जो आपको ये तीनों चीज़ें दिलाता है, आनंद, प्रेम और शांति दिलाता है, वही है आपका सोल purpose. अब ये चीज़ आपको किसी भी चीज़ में मिल सकती है। आपका कोई प्रोफेशन जो आप करते हो, आप डॉक्टर हो, आप इंजीनियर हो, आप मेरी तरह यूट्यूबर हो, अगर आपको उस काम में प्यार है, उस काम से प्यार है, उस काम को करते हुए आप थकते नहीं हो, आपके माथे पर शिकन नहीं आती, टाइम नहीं देखते हो कितना बच गया, कोई थकावट नहीं होती, भूख प्यास भी भूल जाते हो, परम आनंद की प्राप्ति होती है, बहुत अच्छा लगता है आपको, बहुत खुशी महसूस होती है वो काम करते हुए, और रात में शांति से सोते हो, शांति मिलती है कि कुछ तो अच्छा किया। तो आप अपना लाइफ purpose ही कर रहे हो। ज़रूरी नहीं है कि अगर आप कोई चीज़ कर रहे हो तो वहाँ से आपको अर्निंग ही मिले, कोई काम हो, कोई आपका ऑक्यूपेशन हो, वही वही आपका सोल purpose हो, ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। अगर किसी गरीब की सेवा कर रहे हो और आपको ये तीनों चीज़ें मिल रही हैं, ये आपका सोल purpose है। एनिमल्स की आप सेवा कर रहे हो, ये आपका सोल purpose बन सकता है। तो कुछ भी, कोई इंसान है, कोई लेडी है, मान लीजिए कोई हाउस वाइफ है, वो अर्निंग नहीं करती है, लेकिन वो अपने घर में अपने बच्चों का बहुत ख्याल रखती है, अपने पति का ख्याल रखती है, अपने परिवार वालों का ख्याल रखती है, और उस काम को वो इतनी इतने you know अच्छे से करती है, इतना दिल लगाकर करती है कि उसको परम आनंद आता है करते हुए, बहुत शांति मिलती है, रात में सुकून की नींद आती है कि मैंने अपने बच्चों का अच्छे से ख्याल रखा, अपने पति का ख्याल रखा, अपने घर वालों का, परिवार वालों का ख्याल रखा। उसको शांति मिलती है, उसको आनंद मिलता है, उसको प्यार, अपने काम से प्यार आता है, उसको अच्छा लगता है वो काम करते हुए, तो वही उसका लाइफ purpose है। तो आपको ज़्यादा ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, बस ये देखो कि क्या काम करते वक्त आपको ये तीनों चीज़ें फील हो रही हैं। आप यूनिवर्स कैसे हेल्प करता है आपकी इस चीज़ में। तो यूनिवर्स या नेचर माँ है, प्रकृति हमारी माँ है, और वो हमारी सबसे बड़ी माँ है। मतलब एक तो माँ जिसने हमें पैदा किया, वो हमको सिखाती है, लेकिन उसकी भी एक हद है कि जब बेटा बहुत ही ज़िद्दी हो, बचपन से सिखाने की कोशिश करेगी, बेटा इतना ज़िद्दी है कि सीख ही नहीं रहा है, बड़ा हो गया लेकिन उसने वो आदत पाली ही नहीं जो माँ समझाना चाह रही थी, वो आदत नहीं डाली उसने, तो माँ एक टाइम पर आकर छोड़ देती है कि यार इसका कुछ नहीं हो सकता, ठीक है तू कर ले, अब कब तक समझाऊं। लेकिन कुदरत एक ऐसी माँ है, नेचर एक ऐसी माँ है जो हमें अंतिम सांस तक, हमारी अंतिम सांस तक समझाती है, हमारी सबसे बड़ी टीचर है। आप जब तक नहीं समझ जाओगे तब तक वो आपको समझाएगी, और जितना जितना आप जल्दी समझ जाओगे उतना जल्दी आप ग्रो कर जाओगे। तो कैसे समझाती है आपको, मैं अपना केस बताती हूँ। जैसे मुझे ये चीज़ करनी थी, शायद मेरे लिए बना था कि मैं ये बोलूँ, आपके सामने वीडियोस बनाऊँ, तो बचपन से मैं बोलती थी, लेकिन अकेले में बोलती थी, सोशलाइज नहीं थी, अपने आप में बड़बड़ करना, जो मैं आपके सामने बोल रही हूँ वो खुद से बोलती रहती थी। अच्छा लगता था मुझे, ऐसा लगता था मैं प्रवचन दे रही हूँ, मुझे अच्छा लगता था बोलना, लेकिन मुझे नहीं पता था कि ये एक ऐसा टैलेंट है जो दूसरों को हील भी कर सकता है।
और उसके बाद क्या हुआ कि हमेशा ये सोचती थी कि मेरे अंदर कुछ काबिलियत नहीं है, क्योंकि जल्दी शादी कर ली, जॉब नहीं किया, और धीरे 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 क्या होता है, आप एजुकेशन से भी दूर होते जाते हैं। जैसे जैसे आप नहीं पढ़ते हैं, फिर आप शादी हो जाती है, तो शादी के 10 साल 12 साल बाद ऐसा लगता है कि अब पढ़ाई से भी वो चीज़, वो नाता नहीं रहा, तो अब तो शायद हम किसी लायक नहीं रहे, अब ज़िंदगी ऐसी जी अ, निकल जाएगी। तो अंदर ये चीज़ मुझे महसूस होती थी। तो यूनिवर्स को तो पता था कि मुझे अंदर से फीलिंग आता है कि मैं इंडिपेंडेंट बनूं, कुछ करूं, कुछ तो करूं लाइफ में। अगर मुझसे कोई पूछता था कि आप क्या हो, क्या करती हो, तो मुझे बताने को कुछ नहीं होता था कि मैं क्या करती हूँ। तो वो चीज़ मुझे अंदर से फील होती थी। तो कहीं ना कहीं मुझे मेरा लाइफ purpose नहीं समझ में आ रहा था, क्योंकि मुझे ये तीनों चीज़ें नहीं मिल रही थी। उसके बाद lawofattraction बीच में आया, मुझे वीडियोस दिखने शुरू हुए, लेकिन मैंने उसको फॉलो नहीं किया, मैंने देखे और उसको छोड़ दिया। तो यूनिवर्स ने क्या किया कि इसको तो ऐसे समझ में नहीं आएगा, प्यार से समझ में नहीं आएगा। फिर उन्होंने क्या किया, मेरे दोस्त के साथ मेरी लड़ाई करवा दी, जिस दोस्त के साथ मुझे एक अटैचमेंट थी, जो कि मैंने शेयर किया है इस वीडियो को, आ, पूरी स्टोरी बताई है अपनी, और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वो देख सकते हैं कि क्या हुआ मेरे साथ। और उसमें मैंने क्या किया, उस वो चीज़ मेरे साथ, वो घटना मेरे साथ इसलिए यूनिवर्स ने कराई कि मैं अब सीखूं, क्योंकि मुझे मेरा लाइफ purpose यूनिवर्स को दिलाना था। यूनिवर्स हमारी हेल्प करता है, हम कभी भी अकेले नहीं होते हैं कि हम इस ज़िंदगी में आ गए अपना सोल purpose बस ढूंढ रहे हैं। कुदरत हमारी हमेशा मदद करती है। तो जब उसने पहले मदद की, मैंने नहीं देखा, क्योंकि कुछ सिखा के नहीं किया था, आराम से दे रही थी, पर मैंने नहीं लिया। लेकिन जब आराम से आप नहीं लेते तो फिर डंडा पड़ता है, तो वो इमोशंस वाला डंडा मेरे अंदर पड़ा, मुझे पड़ा, और तब मैं समझी और तब मैंने सीखा, और आज मैं इस लायक हूँ कि मैं खुद को बोल सकती हूँ कि हाँ मैं यूट्यूबर हूँ और मैं कमाती भी हूँ, मुझे अच्छा लगता है। और सबसे अच्छी चीज़ ये है कि कमाना भूल जाइए, वो बड़ी चीज़ नहीं है। बात ये है कि जो काम मैं करती हूँ ना, वो मुझे वही देता है, प्यार देता है, मुझे आनंद आता है अपने अंदर से, और मुझे उस काम से प्यार है, मुझे शांति मिलती है। जब आप लोग मैसेजेस करते हैं ना कि मैम आपको सुन के हमें अच्छा लगता है, आपके मैसेजेस पढ़ के मुझे शांति मिलती है। ये वीडियोस, बहुत लोग मुझसे ये शिकायत करते हैं, मैम आप लंबी लंबी वीडियो क्यों बनाती हो? कुछ ट्रोलर्स भी होते हैं ना जो बहुत कितना बोलती है, कितना करती है। इस वीडियो पे भी शायद आप बोले, कमेंट करें, कोई बात नहीं, लेकिन वो ये बोलते हैं कि इतना लंबा क्यों बनाती हो। भाई ऐसा है, जब तक आप आपको सेटिस्फैक्शन नहीं मिलेगा ना काम से, तब तक आपका सोल purpose पूरा नहीं होगा, तब तक आपको उस काम से प्यार ही नहीं है। जो मुझे बोलना है, अगर मैंने आप तक वो चीज़ नहीं पहुंचाई, मैं सिर्फ घड़ी देखती रह गई तो मैं बंध जाऊंगी कि अरे इतना टाइम हो गया चुप हो जाओ। नहीं, मेरे अंदर ये होता है कि मैं अपनी बात जो मैं बोलना चाहती हूँ मैं आप तक पहुँचाऊँ, क्योंकि इसका purpose ही ये है कि वो आपको समझ में आए और आप भी अपनी लाइफ को चेंज कर पाएँ। तो जो लोग वाकई में इस चीज़ को लेंगे वो समझेंगे, और जो लोग बुराई ढूंढेंगे उसमें तो उनका तो फिर भगवान उनको अपने तरीके से समझाएगा। तो वो चीज़ है। तो वही मैं बता रही हूँ कि कुदरत हर पल आपकी मदद करता है आपका लाइफ purpose ढूंढने में। तो कुदरत के इशारों को समझा करो, अवेयर रहा करो, जो भी घटनाएं घट रही हैं सोचा करो कि कहीं इसमें मेरी लर्निंग तो नहीं है, कहीं यही मेरा लाइफ purpose का रास्ता तो नहीं है। और अगर आप समझ गए और आपने पकड़ लिया ना इस चीज़ को, तो आप बहुत जल्दी अपने लाइफ purpose को समझ जाओगे, पकड़ लोगे, उस पर काम करोगे। तो इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझना बहुत ज़रूरी है। So thank you so much for watching my video. Bye.